गति सौ शब्द प्रति मिनट। Dictation शुरू होगा पाँच सेकंड बाद। Ready, start. अमेरिका के संवेदनशील क्षेत्रों के ऊपर मंडराते चीनी गुब्बारों को मार गिराए जाने के बाद दोनों देशों के रिश्ते एक बार फिर पुराने मोड में चले गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में ट्रेड वॉर के चलते दोनों देशों के रिश्ते में जो गिरावट देखी गई, वह व्हाइट हाउस में राष्ट्रपति जो बाइडेन के आ जाने के बाद भी कई कारणों से बनी ही रही। यूक्रेन युद्ध के सवाल पर चीन का रूसी खेमे में नजर आना तो एक बड़ी वजह रही ही, ताइवान के एक और फ्लैश पॉइंट के रूप में उभरने से रही सही कसर भी पूरी हो गई। फिर भी कूटनीति अपना काम करती रही और धीरे धीरे रिश्तों पर जमी बर्फ पिघलने के आसार दिखाई देने लगे। पाँच साल बाद अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन के चीन जाने का कार्यक्रम तय हुआ था, लेकिन गुब्बारा प्रकरण का पहला साइड इफेक्ट यही हुआ कि ब्लिंकन का चीन दौरा रद्द हो गया। उधर चीन ने भी गुब्बारा मार गिराए जाने के बाद तल्ख बयान दिया है। यूं तो अमेरिका के आरोपों के जवाब में वह बार बार कह रहा था कि यह मौसम संबंधी जानकारियां जुटाने वाला सामान्य गुब्बारा है, जो हवा के बहाव की वजह से अमेरिकी सीमा में चला गया है। लेकिन इसे मार गिराए जाने के बाद जिस तरह की तीखी प्रतिक्रिया चीन की तरफ से आई है, वह इन आशंकाओं को बल प्रदान करती है कि इसके पीछे कोई और बड़ा मकसद था। बहरहाल विशेषज्ञ जहां मौजूदा मामले में जासूसी की संभावनाएं स्वीकार करते हैं, वहीं यह भी रेखांकित करते हैं कि समय के साथ चीन की सर्वेलांस गतिविधियों में न केवल इजाफा हुआ है, बल्कि यह काफ़ी परिष्कृत भी होती गई है।
ऐसे में इस गुब्बारा प्रकरण को भारत के लिए भी अलार्म बेल की तरह लिया जाना चाहिए। इसकी कई ठोस वजहें हैं। पहली तो यही कि भारत के साथ लगती चीन की ज़मीनी सीमा का क्षेत्र बड़ा व्यापक है। दूसरी बात यह कि इस विस्तृत सीमा क्षेत्र को लेकर कई बिंदुओं पर दोनों देशों में तीखे मतभेद रहे हैं। तीसरी बात यह कि हाल में हुए टकराव के बाद से लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश से लगती वास्तविक नियंत्रण रेखा पर तनाव जारी है, जिसे कम करने की कोशिशें फलित नहीं हो रही। सबसे बड़ी बात यह कि ऐसे माहौल में चीन की तरफ से जासूसी गतिविधियां चलाने की कोशिशों के संकेत भी मिलते रहे हैं। पिछले साल श्रीलंका के हम्बनटोटा पोर्ट पर रिसर्च वेसल के रूप में जासूसी जहाज़ भेजने की बात अभी पुरानी नहीं पड़ी है। 2020 में ही एक जांच से यह बात भी सामने आई थी कि शेनचेन की एक टेक्नोलॉजी फर्म भारत के दस हज़ार से ज़्यादा प्रभावशाली लोगों के डेटा इकट्ठा कर रही है। जाहिर है भारत को न केवल चौकसी बनाए रखनी होगी, बल्कि समान सोच वाले देशों के साथ मिलकर इन संभावित प्रयासों की कारगर काट तैयार करने की प्रक्रिया भी तेज करनी होगी। राष्ट्रपति भवन में उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस में बनाए गए मुगल गार्डन का नाम हाल में बदलकर अमृत उद्यान कर दिया गया। पंद्रह एकड़ में फैला यह बाग अंग्रेजों के ज़माने के हॉर्टिकल्चर डायरेक्टर विलियम मस्टो ने डिज़ाइन किया था। राष्ट्रपति भवन के इस अमृत उद्यान की डिज़ाइन मुगल बादशाहों के ज़माने के बागों पर आधारित है। इन बागों में बहते पानी के इस्तेमाल, सीधे रास्तों, एक कतार में दिखते पेड़ पौधों और पूरे एरिया के लगभग बराबर हिस्सों में बटे होने का क्या मतलब हो सकता है? यह महज एक ऐसी शैली है जिसे कभी मुगल बादशाह बाबर ने आजमाया और फिर अपने खानदान की विरासत के रूप में बाकी बादशाहों ने इसे आगे बढ़ाया, या इसके पीछे कोई और भी खास बात है?
मुगल गार्डन की एक बड़ी खासियत है इनमें पानी का उपयोग। इनके बीचों बीच पानी का एक बड़ा हौज या फव्वारा दिखता है। पूरे बाग में ऐसे छोटे छोटे फव्वारों के अलावा पानी की नहरों के साथ चारों ओर हरियाली, फूलों और फलदार पेड़ों का इंतज़ाम भी करीने से किया गया। इनमें रास्तों और पानी की नहरें इस तरह बनाए गए हैं कि वे बागीचे को कई टुकड़ों में बांट देते हैं, मोटे तौर पर चार बड़े हिस्सों में, एकदम बराबर बराबर। दरअसल फरगना और समरकंद में सब कुछ हारकर बाबर ने जब हिंदुस्तान को अपना घर बनाया, तब उसने अपने ख्वाबों में बसी चीज़ों को यहाँ तामीर करना शुरू किया। भारत के गर्म मौसम में फरगना और समरकंद के बाग बगीचों की याद उसे कुछ ज़्यादा ही परेशान करती थी। चारदीवारी से घिरे ऐसे खूबसूरत बाग जिनमें कलकल करता पानी बह रहा हो। बाबर ने सोलहवीं सदी की शुरुआत में अफ़गानिस्तान में बनवाए गए इसी तरह के बाग-ए-वफ़ा का ज़िक्र बाबरनामा में किया है। मुग़लों का सितारा चमकने के साथ यह शैली चहार बाग या चार बाग शैली के रूप में परवान चढ़ी। इस टेरेस गार्डन शैली के कुछ बागों में आगे चलकर अष्टकोणीय डिज़ाइन को भी अपनाया गया। इस शैली पर फ़ारसी और इस्लामिक परंपरा का साफ़ असर दिखता है। इस्लामी परंपरा में कहा गया है कि जो लोग अकीदा रखेंगे और सही काम करेंगे, उन्हें जन्नत के बाग में रहने का मौका मिलेगा। अगर यह कहा जाए कि मुग़ल बादशाहों ने लाहौर और आगरा से लेकर कश्मीर और दिल्ली तक में जो खूबसूरत बाग बनवाए, जन्नत उल फ़िरदौस के इसी कॉन्सेप्ट से प्रेरित होकर बनवाए तो गलत नहीं होगा। बहता पानी, तमाम तरह के फूल, फलदार पेड़ पौधे, पक्षियों का कलरव, छाँव में बैठने की जगहें, यानी उन्नत के जन्नत के बाग को धरती पर उतारने की पूरी कोशिश।
आज के भारत की बात करें तो बाबर ने चार बाग शैली का पहला बाग आगरा में बनवाया, जिसे आराम बाग का नाम दिया गया। दिल्ली में हुमायूं के मकबरे से लेकर सिकंदरा, फतेहपुर और कश्मीर के शालीमार बाग तक में इस शैली को देखा जा सकता है। शाहजहाँ के दौर में यह शैली अपने उरूज पर पहुँचती है, जिसका नज़ारा ताजमहल में दिखता है। स्टॉप।